शुरुआत यूरोप से, रूस से। यूरोप के देशों ने रूस पर आर्थिक प्रतिबंधों के नए चाबुक चला दिए हैं। रूस के सबसे बड़े बैंक सबरबैंक को पेमेंट व्यवस्था SWIFT से बाहर कर दिया गया है। इसके अलावा दो और बड़े बैंकों को भी पेमेंट सिस्टम से बाहर किया गया है। यूरोपियन यूनियन के चेयरमैन ने बुधवार को रूस के तेल पर निर्भरता अलग-अलग चरणों में खत्म करने का भी ऐलान कर दिया। अभी तक यूरोप और दुनिया के दूसरे देश रूस के साथ अधिकतर व्यापार सबरबैंक के जरिए ही कर रहे थे, लेकिन SWIFT Bank से इसका बाहर निकल जाना बड़ी घटना है रूस के लिए। सर, रूस के लगभग सारे बड़े बैंक, सबरबैंक एक बचा था, उसको भी SWIFT Bank से बाहर कर दिया गया, SWIFT सिस्टम से बाहर कर दिया गया। क्या असर है इस पड़ेगा इसका रूस पर और क्या मायने हैं इसके?
शुभम, जिस बात की संभावना थी कि यूरोपीय समुदाय और नाटो के देश मिलकर अब रूस की जो रेवेन्यू पाइपलाइन, बची हुई रेवेन्यू पाइपलाइन है जिसमें तेल और गैस है, उस पर पर उसे प्रतिबंध के दायरे में लाएंगे और वैसा ही हुआ। यूरोपियन कमीशन ने ये के के प्रमुख ने इस बात का ऐलान किया है कि सबरबैंक के साथ दो और बैंक SWIFT सिस्टम से बाहर होंगे। हालांकि अभी एक दो बड़े बैंक बाकी हैं जिनके जरिए गैस का, का भुगतान रूस के पास जाता रहेगा, लेकिन ये उन बैंकों को टारगेट करने की शुरुआत है जिन बैंकों से तेल की खरीद होती थी और खासतौर से तेल का पेमेंट किया जाता था। और इसके साथ ही यूरोपीय समुदाय ने और नाटो ने इस बात की तरफ संकेत कर दिया है कि रूस की पर ऊर्जा निर्भरता और कम की जाएगी। हम इस पर लगातार Money Central में चर्चा करते रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन और नाटो एक कार्यक्रम पूरा बना रहा है जिसमें अगस्त से हमें पहला चरण देखने को मिलेगा और दिसंबर तक रशियन तेल का बाजार में आना रोका जाएगा। बाजार के लिए इस किस्म का एक संभावित घोषणा थी और इसलिए हमने देखा कि कच्चे तेल की कीमतें इस घोषणा से पहले भी बढ़ी हुई थी और जब ये घोषणा आई तो उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें फिर से ऊंचाई पर पहुंच गई। अब आ, बाकी देश जो यूरोप के देश, उसमें जर्मनी और हंगरी दो ऐसे देश हैं जो अभी तक इन सैंक्शंस के साथ, जो अभी नया चरण सैंक्शंस का आया जिस पर हम आज बात कर रहे हैं, उस पर उनकी पूरी सहमति नहीं है, उनके कुछ रिजर्वेशंस हैं इसको लेकर। लेकिन यूरोपीय समुदाय एक तरह से इस तरह का, का फैसला कर चुका है कि रूस के तेल को अब बाजार में नहीं आने दिया जाएगा, कम से कम यूरोपीय अर्थव्यवस्थाएं इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे और उसकी शुरुआत हो गई है।
हो गई। सर, प्रतिबंधों की इस छठी किस्त में एक बड़ी घोषणा तेल पर निर्भरता को कम खत्म करने अलग-अलग चरणों में उससे भी हुई। तेल बाजार की सूरत कैसे बदलेगी, क्योंकि इस खबर के तत्काल बाद ब्रेंट क्रूड तीन परसेंट से ज्यादा उछल गया, तो क्या आगे ये तेजी जारी रहेगी? ये पहला संकेत है इससे?
अब रूस का तेल बाजार में नहीं आएगा। करीब 10 से साढ़े दस मिलियन बैरल पर डे का तेल रूस पंप करता था बाजार में और यूरोप सबसे बड़ा बाजार रहा है रूस के तेल का, और जब वो बाजार में नहीं आएगा तो इसका मतलब है कि बाजार में अब कच्चे तेल की कीमतों में तेज बढ़ोतरी बनी रहेगी। और जिस पर हम लगातार चर्चा करते रहे, शुभम बताते रहे कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार लगभग अगले छः महीनों के लिए नब्बे से सौ डॉलर पर बैरल के आसपास की तेल की कीमतों को फैक्टर इन कर रहा है। वो मान रहा है कि सौ से ऊपर और नब्बे से नीचे, सौ से ऊपर एक सौ दस के आसपास क्रूड की कीमत रहेगी। दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं ने एक तरह से अपने आप को तैयार कर लिया है इसके लिए और भारत में भी उसकी तैयारी शुरू हो गई है। तो रूस का तेल ना आने का मतलब है कि बाजार में तीन अंकों में कच्चे तेल की कीमत जरूर रहने की संभावना है लंबे समय तक सौ एक सौ दस डॉलर पर बैरल के आसपास।
लंबे समय तक।
तो इसका सीधा असर यह है कि भारत जैसे देशों में फ्यूल की और ईंधन की महंगाई लंबी चलेगी।